दोस्तो अगर आप भी जस्परित बूमरा और अकाश दीप को अच्छा खिलाडी मानते हैं तो वीडियो को जरू लैक किजिएगा दोस्तो चोथे टेस्ट मैच के पहले दिन बूमरा की जगा लेने वाले अकाश दीप ने अकेले दंपर पलट कर रख दिया पूरा मुकाबला लेली है ट्रिक तीन विकेट चटका कर तोड़ दिया सालो पुराना रिकॉर्ड देखकर ऐसी घातक गेंदवाजी आपके भी उड जाएंगे होश तो दोस्तो आकेर भारत की पूरी गेंदवाजी आपको वीडियो में दिखाएंगे तो बने रहीएगा अंत तक लेकिन उससे पहले आप सबी को क्या लगता है कि अकाश दीप और जस्परित भूमरा में से कौन अच्छा गेंदवाज है अपनी किमती राए हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा तो चलिए अब आपका ज़दा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो दोस्तो जैसे कि आप सबी तो जानते हैं कि भारतिया टीम इंगलेंड के खिलाफ चौत्था टेस्ट मुकाबला खेल रही है और चौत्थे टेस्ट मैच की शुरूरात आज बेन श्टॉक्स के टॉस जीतने के साथ हुई जहां उन्होंने टॉस जीतकर पहले बल्ले बाजी करने का निर्ने लिया हाला कि पहले बल्ले बाजी करने का फैसला उनका कई हद तक शुरूरात में तो सही साबित हो रहा था लेकिन अकाश दीप जब अपने पर आये तो उन्होंने इंग्लेंड की टीम को बुरी तरह से खदेड कर रख दिया। जी हाँ दोस्तों आप सभी को जानकर बेहदी खुशी होगी कि यहाँ पर जैक क्रॉली और बेंड डकेट ने जब पारी की शुरुआत की थी तो इस बीच दोनों बल्लेबाजों ने ताबर तोड बल्लेबाजी करता हुए पहले विकेट के लिए बड़ी असानी से 47 रंज ज जी हाँ दोस्तों यहाँ पर बेंड डकेट 11 रं बना करी आउट हुए अब एक विकेट गिर जाने के बाद इंगलेंड की टीम का दवाम में आना तो बिल्कुल तैत थाई और इस बीच जैक क्रॉली और ओली पॉप पारी को आगे बढ़ा पाते उससे पहले ही इसी दसवे ओली पॉप का विकेट अकाश दीप को मिला और दोस्तों यहाँ पर लबी डबलू आउट करके अली पॉप को उन्हों ने घर बापिस बेजा और दोस्तों यहाँ पर अब दो बड़े जटके लग जाने के बाद जैक क्रॉली को भी कहां अकाश दीप छोड़ने वाले थे अकाश दीप ने उनको भी आड़े हातों लिया और तीन विकेट एकी ओवर में चटका कर हेट्रिक गेंदवाजी से अकाश दीप ने इंगलेंड के मूसे यह मुकाबला पूरी तरह दूर लेकर चले गए इस बीच आपको हम बता दें कि अकाश दीप ने अपना पहला ही ड पहरतर कापते हुए नजर भी आई इस बीच दोस्तों आपको हम यह भी बताते हुए चलें कि अकाश दीप भारत के लिए अब ऐसे शांदार गेंदवाज बन चुके हैं जिनोंने टीम इंडिया के लिए ताबर तोड़ गेंदवाजी करवाते हुए तीन विकेट हासिल कि खिलाडी अनिल कुंबले रवी चंदरन अश्विन और यहां तक की बुमरा मोहमद शमी जैसे खिलाडियों को पीछे कर दिया है वहीं दोस्तों आपको मैं भी बता दें कि अकाश दीप की ऐसी शांदार गेंदवाजी के आगे अब इंगलेंड टीम के खिलाडी टिक नहीं पाए हैं और यहां पर टीम इंडिया बड़ी असानी से मुकाबला जीतने की रहा पर आगे भी बढ़ चुकी है और दोस्तों अब यहां पर रवी चंदरन अश्विन ने भी एक विकिट जोनी बेश्ट्रो का लेकर पूरी तरह से इंगलेंड की टीम को दोहरा शाई कर दि यहां